बच्चों, आज की आपकी वर्कशीट के साथ जीवन कौशल की वर्कशीट भी संलग्न है। चलिए इसे भी हल करते हैं। उपविषय, पत्र संदेश लिखना और उपहार पैक करना। प्यारे बच्चों, कितनी खुशी होती है जब कोई अपना हमें उपहार देता है। हम एक दूसरे के प्रति प्यार और आदर उपहार देकर व्यक्त करते हैं। यदि उपहार हमारी प्रिय वस्तु हो, उपयोगी वस्तु हो, तो उपहार की खुशी बढ़ जाती है। अब यहाँ पर प्रश्न दिया हुआ है, चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। प्रश्न एक, हमें उपहार कैसा देना चाहिए? तो यहाँ पर चार विकल्प दिए हुए हैं, तो सही विकल्प है दूसरा, जो उपयोगी हो। तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। प्यारे बच्चों, उपहार देते समय सबसे ज़रूरी बात यह है कि उपहार भले ही छोटा हो, सुंदर ना हो, महंगा ना हो, लेकिन जिसे उपहार दिया जा रहा है उसके लिए उपयोगी होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। उपहार को पैक कैसे करें? तो बच्चों, आप यहाँ दिए गए चित्रों में देख सकते हैं कि किस प्रकार बारह चरणों में उपहार को पैक करना सिखाया गया है। आप भी इन चरणों को पूरा करते हुए उपहार पैक कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर उपहार को लपेटने से संबंधित प्रश्न भी दिया हुआ है कि उपहार लपेटना सीखने के लिए वीडियो देखें एवं सीखने के बाद वीडियो अपनी कक्षा के व्हाट्सएप ग्रुप पर भी डालें। तो आप भी घर पर किसी भी अपनी कॉपी किताब को उपहार के तरह लपेटेंगे और लपेटते हुए एक वीडियो बनाएंगे और अपने अध्यापक अध्यापिकाओं को भेजेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर लिखा है उपहार के साथ क्या संदेश लिखें। तो यहाँ हम लिख सकते हैं, उपहार पर कुछ ऐसा लिखा हो जिसे पढ़कर मन खुशी से झूम उठे, तो उपहार का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। उदाहरण, यहाँ पर उदाहरण दिया हुआ है जैसे गुड़िया रानी जन्मदिन की शुभकामनाएं। दूसरा उदाहरण दिया हुआ है, प्रिय टीचर, मुझे शिक्षित करने के लिए, मुझे मार्गदर्शन करने के लिए धन्यवाद। अब प्रश्न दिया हुआ है, आप भी कुछ शुभकामना संदेश लिखकर अपने दोस्तों और अध्यापक को भेजो। तो प्यारे बच्चों, यह कार्य आप स्वयं करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं लिख रहा हूँ शुभकामना संदेश। प्रिय टीचर, मुझे पढ़ना लिखना सिखाने के लिए, सही गलत की पहचान सिखाने के लिए, जीवन में आगे बढ़ना सिखाने के लिए, मुसीबत में मेरा हाथ थामने के लिए धन्यवाद। इसी प्रकार आप अपने दोस्तों एवं अध्यापकों अध्यापिकाओं को शुभकामना संदेश लिखकर भेज सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। शुभकामना संदेश हेतु पत्र, शुभकामना संदेश पत्र प्रारूप।
आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पत्र का प्रारूप दिया हुआ है और नीचे प्रश्न दिया है। ऊपर बताए गए प्रारूप एवं वीडियो देखने समझने के बाद एक पत्र अपने दोस्त को लिखिए जिसमें उसको जन्मदिन की शुभकामनाएं दी गई हों। तो प्यारे बच्चों, यह कार्य आप स्वयं करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, जहाँ पर पत्र प्राप्त करने वाले का पता लिखा हुआ है तो वहाँ पर हम अपने उस मित्र का पता लिखेंगे जहाँ पर हम पत्र भेज रहे हैं। तो मैं यहाँ पर काल्पनिक पता लिखूँगा क ख ग श्याम नगर दिल्ली। दूसरा दिनांक, तो वहाँ पर जिस दिनांक को पत्र लिखते हैं वह लिखा जाएगा। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ अट्ठाईस नौ दो हज़ार बीस। तीसरा संबोधन, संबोधन में आप अपने मित्र के नाम के आगे प्रिय मित्र लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पर अपने मित्र दीपक के नाम के आगे लिखूँगा प्रिय मित्र और उसका नाम दीपक। आगे अभिवादन, तो यहाँ पर अभिवादन आप लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर लिखूँगा सप्रेम नमस्ते। अब पत्र को प्रारंभ करेंगे तो यहाँ पर कुशल क्षेम आता है। हम कुशल मंगल के बारे में पूछते हैं तो यहाँ पर लिखेंगे मैं यहाँ कुशल मंगल से हूँ और तुम्हारी कुशलता के लिए भगवान से प्रार्थना करता हूँ। अब इन हरी लाइनों में मुख्य संदेश, मुख्य संदेश क्या कि मुझे यह जानकर अति प्रसन्नता हुई कि आने वाली पाँच तारीख को तुम्हारा जन्मदिन है। मैं तुम्हें तुम्हारे जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ और यही कामना करता हूँ कि तुम सदैव सुखी एवं सफलता प्राप्त करते रहो। ये लिखने के बाद अब समापन, समापन में हम लिखेंगे अपने माता-पिता को मेरा प्रणाम कहना वह छोटों को प्यार। अब नीचे लाइन में संबंध का उल्लेख। अब आप अपने मित्र को लिख रहे हैं तो यहाँ पर आप लिखेंगे तुम्हारा मित्र। पत्र भेजने वाले का नाम, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे। यहाँ पर मैं अपना काल्पनिक नाम लिख रहा हूँ नरेंद्र। तो क्या हो जाएगा नीचे, तुम्हारा मित्र नरेंद्र। तो इस प्रकार हमारा पत्र पूरा हो जाएगा। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.